और हमारे साथ हमारे दो मेहमान इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर आशीष जैन हैं जो फेफड़ा रोग विशेषज्ञ हैं और साथ ही स्नेहा मेरी कोशी जिनकी रिपोर्ट आपने अभी देखी, हमारी सीनियर एडिटर है एनडीटीवी की, वो भी इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन पहले स्नेहा आपके पास आना चाहेंगे। क्या कुछ हो रहा है ये हमने दर्शकों को बताया। यहाँ पे कितनी बड़ी आबादी होगी जो इस तरह के थ्रेट में अभी जी रही होगी?
ये कहना बहुत मुश्किल है शारिक जी, दो कारणों की वजह से। एक, इसे जब ये आग लगी थी ये 2 तारीख को लगी थी और 2 तारीख से अब तक अगर देखें तो 9 दिन हो गए हैं। जब ये आग लगी थी पूरे सिटी के अंदर गैस चेंबर्स बन गए थे। गैस, और ये मैं नहीं बोल रही हूँ, गैस चेंबर मैं नहीं बोल रही हूँ, ये हाई कोर्ट ने बोला है, गैस चेंबर का टर्म यूज किया है। लोगों को सांस लेना मुश्किल हो रहा था, लोगों को आपस में देखना मुश्किल हो रहा था, इतनी बुरी हालत थी। सिटी के अंदर भी लोग अफेक्ट हो रहे थे। लेकिन आज अगर देखें तो मान लो डंप यार्ड से 15 किलोमीटर 20 किलोमीटर जो दूर रह रहे हैं वहां पे भी लोग अभी अफेक्टेड हैं। सो इंटेंसिटी कम हो चुकी है, तो कितने लोग इसमें अफेक्टेड होंगे कहना मुश्किल है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि जब ये हादसा हुआ, शुरू में जब आग लगी इतना सीरियस नहीं था, लेकिन आग बुझने के आसपास जो स्मोक आने लगा, जो बहुत toxic smoke है, कैंसर जनरेटिंग स्मोक है, उस समय जो थिक स्मोक आने लगा वो सबसे बड़ा चैलेंज था।
बिल्कुल,
और उसके बाद लोगों को कहा गया बाहर मत आइए, अंदर रहिए, ज्यादा मत जाइए बाहर, पर कितना कोई ऐसे करेगा।
कितना, बिल्कुल
मेरी खुद की नानी है, उनको हमें उस डिस्ट्रिक्ट से हटा के दूसरे डिस्ट्रिक्ट में डालना पड़ा। लेट एक्शन लिया because हमें नहीं लगा कि इतना सीरियस होगा, लेकिन हमको फिर दूसरे डिस्ट्रिक्ट पे हमारे रिलेटिव्स के पास लेके जाना पड़ा because she is, उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होने लगे, she is anyways having weak lungs.
बिल्कुल
So ये एक एग्जाम्पल है। मैंने एक दूसरे लोगों से बात किया, उन्होंने कहा कि पूरा घर स्मोक से भर गया था, और ये एक हफ्ते की बात नहीं है, ये 2 दिन पुरानी बात है।
भर गया था बिल्कुल। स्नेहा, डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर जैन, मेरा सवाल आपसे यही था, ये रिपोर्ट अभी आपने भी सुनी होगी। अभी ऐसे वक्त में जब इन्फ्लुएंजा चल रहा है, लोगों को खांसी है, कई तरह की दूसरी परेशानियों से लोग जूझ रहे हैं, इस तरह का स्मोक कितना जानलेवा साबित होता है, भले ही उसका असर तुरंत ना दिखे लेकिन आने वाले दिनों में?
देखिए, ऐसा है कि ये दो कारणों पे निर्भर करता है। एक तो इसकी इंटेंसिटी क्या है और एक इसकी ड्यूरेशन क्या है। अभी फिलहाल जो जैसा हम दिल्ली में हैं, दिल्ली में हम जो देखते हैं उसमें इससे बहुत कम इंटेंसिटी का AQI रहता है, जो अभी फिलहाल वहां पर जैसे कोशी बता रही हैं कि गैस चैम्बर बना हुआ है, उससे कम इंटेंस रहता है बट बहुत प्रोलॉन्ग रहता है, तो वो एक अलग तरह की बीमारियां क्रिएट करता है।
जी
और अभी जो स्थिति हम वहां पर जहां पर डंपिंग यार्ड में आग लगी हुई है उसके आसपास के इलाकों में हम देख रहे हैं, वहां पर ये अगले 5 दिनों में, 7 दिनों में, 10 दिनों में ये खत्म
जी
ऐसा रहता है कि इंटेंसिटी हैवी हो जाती है तब एक अलग तरह की बीमारियां आती हैं, जिसमें कि लोकल इरिटेंट की तरह से ये काम करता है ये धुआं और इसकी जो टॉक्सिक फ्यूम्स हैं। और आपकी रिपोर्ट में भी कहा गया है कि इसमें बहुत सारे प्लास्टिक वेस्ट भी रहेंगे, तो टॉक्सिक जो फ्यूम्स हैं वो टॉक्सिक फ्यूम्स आपके इमीडिएटली अंदर जाते हैं, बहुत हाई मात्रा में जाते हैं, तो वो एक लोकल इरिटेंट की तरह से काम करते हैं।
जी
तो नाक में जलन, आंखों में जलन, चेहरे पे जलन, खांसी आना, अस्थमा जो है वो बिगड़ जाना, जो कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम्स हैं वो बिगड़ जाना और हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम आना, ऐसी तमाम सारी चीजें आती हैं।
जी जी
और जो बहुत नजदीक रहते हैं और जो क्लोज्ड कमरों में रहते हैं उनके केसेस में कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग जैसे घातक प्रॉब्लम भी आ सकती हैं।
डॉक्टर साहब,
अब ये लंबे समय में कितना असर करेगा वो हमें कुछ समय बाद मालूम पड़ेगा, बट फिलहाल मेरे ख्याल से ये महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनके ऊपर हमारा ध्यान होना चाहिए।
जी स्नेहा से हम अगला सवाल करें उससे पहले एक सवाल और आपसे पूछ लेना चाहेंगे। कहा गया है खिड़की दरवाजे बंद रखिए, बाहर मत निकलिए, लेकिन यह धुआं है, खिड़की दरवाजा बंद रखना आपको कितना सुरक्षित करता है?
देखिए, ऐसा है, इसके अलावा हमारे पास कोई और कारण है ही नहीं और कोई तरीके हैं भी नहीं। या तो हम वो डिस्ट्रिक्ट छोड़ के कहीं दूर चले जाएं, एक तो तरीका ये होता है, और दूसरी तरीका ये है कि अगर हम खिड़की दरवाजे बंद कर दें तो भी वो अंदर तो आएगा ही।
जी
तो दो तीन चीजें मेरे दिमाग में आती हैं जो हम कर सकते हैं।
जी
एक तो खिड़की दरवाजे अगर हम बंद कर रहे हैं तो उनकी जो संदे हैं, जो नीचे से जहां से एयर अंदर आ सकती है, वहां पर गीले कपड़े अगर लगाएं या गीले पर्दे से हम चारों तरफ से अपने खिड़की दरवाजों को ढक दें, जिससे कि वो वहीं पर एब्सॉर्ब हो जाए जो भी टॉक्सिक फ्यूम है। और अंदर हम जो बात कर रहे हैं वो नुकसान कम करने की बात कर रहे हैं, नुकसान ना हो ऐसी परिस्थिति में तो हम है ही नहीं, ठीक है ना। तो उसके लिए गीले पर्दे लगा सकते हैं, खिड़की दरवाजों को हम अच्छी तरह से बंद कर सकते हैं।
जी
डेफिनेटली मास्क किसी हद तक वो उसको सॉल्व करेगा, बट लगातार और बार बार जो है हम अपने आंख और मुंह को पानी से धो सकते हैं, जिससे कि जो भी हमारे स्किन पे जो जमा हो गया है गर्त, उससे हम उसका छुटकारा पा सकें।
जी डॉक्टर
कुछ इस तरीके से कर सकते हैं।
जी
अगर घर में एयर प्यूरिफायर है तो एयर प्यूरिफायर को कॉन्स्टेंटली हम चालू रखेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
एसी अगर है तो एसी के फिल्टर्स के कारण थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आएगा, भले टेम्परेचर को हम बढ़ा दें बट वो एसी को हम चालू रखेंगे। ये छोटी मोटी चीजें हम कर सकते हैं।
जी जिस
इसके अलावा खुद के ऊपर हम मेरा मानना है ये है कि जितना ज्यादा हम ताजे फल और सब्जियां और जो चीज हम कच्ची खा सकते हैं वो खाएं और खूब पानी पिएं, तो उससे हमारी कम से कम इम्यूनिटी बढ़ेगी, थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं वो हमें फायदा।
राहत जरूर देगा। स्नेहा, यहाँ पे मेरा सवाल ये था कि कई जिलों के बीच में ये एक ऐसा जिला है जहां पे ये इसको रिसाइकिल करने का ये प्लांट लगा हुआ है।
लेकिन ये कूड़े का पहाड़ क्यों नजर आता है? इसका मतलब है कि जो सिस्टम है वहां जो लगाया वो ठीक से काम नहीं कर रहा।
शारिक, आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया और इसके लिए मुझे एक कॉन्टेक्स्ट देना ज़रूरी है।
जी जी
केरला में 14 ज़िले हैं।
जी
14 ज़िलों में से Kochi एकमात्र ऐसा ज़िला है जहां पे सेंट्रलाइज्ड वेस्ट सिस्टम है।
बिल्कुल।
बाकी सारे डिस्ट्रिक्ट्स में आज की तारीख में देखें तो डिसेंट्रलाइज्ड वेस्ट सिस्टम है। और ग्लोबली अगर हम देखें तो सेंट्रलाइज्ड वेस्ट सिस्टम ज्यादातर फेलियर रहे हैं और Kochi उसी का एक एग्जाम्पल है। पहले केरला के कई डिस्ट्रिक्ट्स में सेंट्रलाइज्ड सिस्टम्स थे, लेकिन
सेंट्रलाइज सिस्टम्स को जरा एक्सप्लेन कीजिए, क्या होता है?
सेंट्रलाइज्ड सिस्टम मतलब एक नोडल एजेंसी है जो उसको सब चीज सारा वेस्ट को लाके वहां पे डालेगी और वहां से रिसाइकल होगा।
जी ओके
डिसेंट्रलाइज क्या है, डिफरेंट एजेंसीज आपके पास आएंगी, आपसे लेंगी, या आप एक ए पॉइंट पे जाएंगे, वहां से सेग्रीगेट करके वो उनको लेगी।
जी
सेग्रीगेशन वहीं पे एट the source होता है।
ठीक है, समझ गए। हाँ
सो अब ज्यादा 13 डिस्ट्रिक्ट्स में मोस्टली डिसेंट्रलाइज्ड है, ऐसा बड़ा सेंट्रलाइज्ड प्लांट केरला में नहीं है। पहले त्रिवेंद्रम में था, सेम प्रॉब्लम था, उसको बंद कर दिया गया, उसको सॉर्ट आउट कर दिया गया। Kochi में अब इसको बोलते हैं legacy waste. Brahmapuram solid waste management plant तो खोल दिया, लेकिन जैसे मिनिस्टर ने खुद कहा, ये मिनिस्टर खुद कह रहे हैं कि हमारे ध्यान में ये लाया गया है कि वहां पे वेस्ट एक्यूमुलेट कर रहे थे, जैसे बायो माइनिंग होनी चाहिए वैसे नहीं हो रही थी।
जी
ये एक मेजर फेलियर है that Brahmapuram waste plant जो सॉलिड वेस्ट को मैनेज करना चाहिए वो एक डंप यार्ड बन गया है, और डंप यार्ड अभी नहीं, सालों से बन गया है।
यहाँ पे यही सवाल था स्नेहा, आप दिल्ली में हैं, दिल्ली में भी भलसवा देख लीजिए, आप गाजीपुर लैंडफिल चले जाइए, वहां पे भी आग लगने की घटना हम लोग एज ए पत्रकार सालों से कवर करते रहे। इस तरह की परेशानियों से क्या बचा जा सकता था? लापरवाही है या फिर उससे बचना नामुमकिन था इसलिए ये हो रहा है?
नहीं यार, ऐसे बोल ही नहीं सकते कि बचना नामुमकिन है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, because जो काम वहां पे होना चाहिए था नहीं हुआ है, उसके वजह से ये हुआ है, ये हालत हुई है।
ओके, ये इसका
अब अगर वहां पे जो काम होना चाहिए था, जो लोग वहां पे काम करना चाहिए था और जो सिटीजन्स को करना चाहिए था, अगर गवर्नमेंट सिटीजन सब ने किया होता जो होता, जो प्लांट वहां पे जिस तरह से फंक्शन करना चाहिए था उस हिसाब से फंक्शन कर रहा होता, सो ये नहीं होता।
बिल्कुल, तो ये हालत। डॉक्टर साहब आपके पास आते हैं, मेरा सवाल यही था कि इन परिस्थितियों में एज ए सिटीजन किस तरह का ध्यान रखा जाता अगर, तो इस तरह की परिस्थितियां नहीं आती, क्योंकि सेहत अगर कोई आखिरी में एंड ऑफ the day अगर कोई सफरर है तो वहां रहने वाले लोग हैं जो आज उस तरह की परेशानियों से में जीने को मजबूर हैं। अब बताया यह जा रहा है कि जो धुआं निकल रहा है वो कैंसरस है।
जी बिल्कुल, ये जैसा कि आपकी रिपोर्ट में भी कहा गया था कि ये जितने भी प्लास्टिक वेस्ट हैं और भी तरह तरह की चीजें, अब ये तो डंपिंग यार्ड है, हर तरह की चीजें निकलेंगी इसमें, different different type of plastic निकलेंगे, बहुत सारे केमिकल्स रहेंगे। अगर उनमें आग लगती है तो वो किस तरीके का धुआं छोड़ेंगे और उनका क्या बॉडी पे असर होगा, ये तो देखने वाली बात है। But yes, that can be cancerous also, जो लॉन्ग टर्म में अगर क्रॉनिक एक्सपोजर रहेगा तब वो रहेगा। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया कि इमीडिएटली सीओपीडी, एस्थमा का प्रभाव बढ़ना या हार्ट की प्रॉब्लम या वो टॉक्सिक तत्व शरीर के अंदर जब घुल जाएंगे तब वो अपने अलग-अलग रूप में बाहर निकलेंगे और लोगों की डेफिनेटली तबीयत भी खराब होगी और कुछ उसमें वो घातक भी सिद्ध हो सकता है। रही बात आपके कि एज अ सिटीजन मुझे क्या करना चाहिए, तो एज अ सिटीजन मुझे डेफिनेटली एक लिमिटेड पावर है मेरी एज अ सिटीजन।
जी
जो एक्टिविस्ट ग्रुप्स हैं और जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, एनजीओज हैं, डेफिनेटली वो रिप्रेजेंटेशन करते हैं ज्यादातर सरकारों को।
डॉक्टर साहब थोड़ा सा वक्त कम है इस पे, इस आपके जाते जाते मैं आपसे एक बहुत छोटा सा सवाल का छोटा सा जवाब चाहूंगा। जो हो रहा है अभी वहां, जिस तरह की परिस्थितियों में लोग जिंदा हैं, उसका असर उनकी सेहत पर तुरंत दिखेगा या आने वाला वक्त उनके लिए परेशानियों भरा होगा?
आज के दिन है जब इतना मैसिव धुआं इनहेल कर रहे हैं, वो सबसे परेशानी है।
जी
आने वाले समय में कुछ ऐसे पेशेंट्स रहेंगे जो पुराने मरीज हैं सांस के और हार्ट के और डायबिटीज के, उनको हो सकता है कि लंबे समय तक परेशानी बनी रहे।
जी
बट यंग इंडिविजुअल मेरे ख्याल से they'll not have too much of a problem unless कि वो बहुत ज्यादा इंटेंसिटी में बहुत ज्यादा देर तक उस धुएं के संपर्क में रहे हों।
जी डॉक्टर साहब, आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया। स्नेहा, जाते जाते आपसे एक छोटा सा सवाल है। हाईकोर्ट ने भी कहा कि आपने गैस चैम्बर बना दिया है, क्या सरकार अब जाग रही है, अथॉरिटीज जाग रही है? क्योंकि अभी भी 30% जो फायर है वो अभी भी वहां मौजूद है और धुआं निकल रहा है।
फायर शायद ना हो, फ्यूम्स हैं और स्मोक है, लेकिन that is a challenge by itself.
बिल्कुल
इतने आसानी से वो 9 दिन हो गए अभी भी है। सरकार कह रही है अब हम इसके ऑल्टरनेट प्लान ढूंढेंगे, बट क्यों नहीं ढूंढा अभी तक?
बिल्कुल
कितने सरकार आए, कितने गए? केरला में ऑल्टरनेट सरकार आती हैं, कांग्रेस लेफ्ट, इस बार लेफ्ट 2 बार आई, क्यों नहीं हुआ अभी तक?
जी जी अब तक। स्नेहा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर जैन, आप बहुत शॉर्ट नोटिस पे हमारे साथ जुड़े, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरे मुद्दे पर विस्तार से रोशनी डालने के लिए।